असलाम लीकुम, student, to do our topic is the defined processing device, processing device के माने में बेहान करें, modern computers जो base करते हैं, वो IPO cycle के ओपर base करते हैं, IPO cycle means, I मतलब input, P मतलब processing and O मतलब output, यह निए कि हम computer को input देते हैं, then CPU जो है, वो उसको process करता हैं, उसके बाद हमें उसका output देता है, यह निए IPO के ओपर modern computers जो हैं, वो base करते ह ठीक है, उसके बाद जो P part है, यह निए processing है, यह सब system में होता है, ठीक है, और जो सब system है, वो ज्यादा तर computer CPU के नाम से जाना जाता है, और next question is, what is CPU, अब हम CPU के मारे में देखेंगे, कि CPU क्या है, CPU is called the brain of computer, CPU जो है, वो computer का दिमाग उसको कहा जाता है, और CPU जो है, वो input devices से data लेता है, और उसके बाद उसको process करने के बाद में output देता है, CPU के अंदर hard disk RAM होती है, जो के हमारे data को स्टोर करने में मदद देती है,